Hello student, welcome back to another video. तो आज की वीडियो में हम आपके साथ बात करने वाले हैं BA 3rd semester की एजुकेशन का यूनिट नंबर 1 हम आपका कंप्लीट करवा रहे हैं, जिसका डे नंबर 4 है। आज डे नंबर 3 तक ऑलरेडी हो चुका है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार चैनल पे विजिट करके जरूर देख लीजिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जिससे कि आपका एक पूरा सीरीज कंटिन्यू होता रहेगा। तो यूनिट नंबर 1 है आपका education and philosophy, शिक्षा और दर्शन। तो पहली वीडियो में हमने दर्शन कंप्लीट किया था, फिलॉसफी। सेकंड वीडियो हमने शिक्षा के बारे में डिस्कस किया था, एंड थर्ड वीडियो में हुआ था कि शिक्षा दर्शन आखिर है क्या, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो चीज़ें डिस्कस किया था। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षा और दर्शन का संबंध क्या है, ये किस तरह से शिक्षा और दर्शन एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं और एक दूसरे को कहीं ना कहीं कॉम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं। तो शिक्षा और दर्शन का संबंध के बारे में बात करें तो दर्शन और शिक्षा दोनों का जो लक्ष्य है ना, वो व्यक्ति को सत्य का ज्ञान कराना है। चाहे दर्शन हो या एजुकेशन हो, इनका पर्पज यही है कि एक व्यक्ति ट्रुथ तक पहुंच सके, सत्य तक पहुंच सके कि कौन सी चीज सच है, what is the reality of life, what is the reality of human being. तो दर्शन और शिक्षा दोनों का लक्ष्य यही है कि सत्य की प्राप्ति करा देना या सत्य का ज्ञान करा देना, उस बारे में अपने अनुभव, अपने एक्सपीरियंसेज, अपने पर्सपेक्टिव। जैसे दर्शन है तो दर्शन क्या करता है, अपना पर्सपेक्टिव रखता है किसी चीज के बारे में। We are thinking about anything. जैसे आप बुद्ध का पर्सपेक्टिव उठा करके देख लोगे तो वहां से बौद्धिज्म जो शुरू हुआ वो कहीं ना कहीं एक बुद्ध का अपना पर्सपेक्टिव था किसी एक प्रॉब्लम को लेकर के। उन्होंने देखा लोगों की लाइफ में इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं तो ये क्यों है, उसकी वजह क्या है, उससे कैसे बाहर निकल सकते हैं। ये बुद्ध का अपना एक पर्सपेक्टिव था, वो उनका अपना एक दर्शन था और आगे चल करके वही दर्शन एक रिलीजन बन जा रहा है। तो दर्शन और शिक्षा इन दोनों का लक्ष्य यही है कि व्यक्ति को सत्य का ज्ञान करा दिया जाए, उसके व्यक्तित्व को विकसित करा दिया जाए। दोनों का यही काम है, चाहे आप एजुकेशन की बात करो या दर्शन की बात करो, दोनों एक दूसरे पर कहीं ना कहीं आश्रित हैं। किस तरह से आश्रित हैं? जैसे कि दर्शन है वो एक फिलॉसफी देता है, दर्शन एक पॉइंट ऑफ व्यू देता है और एजुकेशन उस पॉइंट ऑफ व्यू को क्रियान्वित करता है। मतलब उसको जब आप एजुकेशन के रूप में पढ़ते हो, उसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करते हो, मतलब वो एक जो कॉन्सेप्ट है उसको इंप्लीमेंटेशन की तरफ लेके जाता है एजुकेशन। अब इस पर अपना विचार रखते हुए जॉन एडम्स कहते हैं कि शिक्षा दर्शन का गतिशील पहलू है। शिक्षा दर्शन का गतिशील पहलू है। मीन्स क्या हुआ इसका कि शिक्षा जो है ना वो दर्शन का, दर्शन एक कॉन्सेप्ट दे देता है, अपनी एक विचारधारा दे देता है कि हाँ ये एक विचारधारा है, ये मौलिक आधार पर ये चीज सही है। उसके बाद एजुकेशन क्या करता है, उसको लेकर के चलता है। तो जो दर्शन एक कॉन्सेप्ट के रूप में रहता है, एजुकेशन उसको क्या करता है, गतिशील बना देता है, उसको चलाने लगता है, क्रियान्वित करने लगता है। तथा शिक्षा दार्शनिक विश्वासों का क्रियात्मक पहलू है। मतलब दार्शनिक जो विश्वास है, जो फैक्ट्स है या फिर जो भी पर्सपेक्टिव है, उसका क्रियात्मक पहलू कौन है, एजुकेशन।
दर्शन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांतों को व्यवहारिक रूप में लाने का काम कौन करता है? शिक्षा करता है। दर्शन एक सिद्धांत प्रतिपादित कर देता है कि हाँ यार ये एक सिद्धांत है, ये मौलिक तरह से या लाइफ की तरह से ये एक बेटर चीज होगा। और एजुकेशन क्या करता है? उन चीजों को, उन सिद्धांतों को व्यवहारिक रूप में लाने का काम करता है कि उसको व्यवहारिक रूप में कैसे लाया जाए, उसको इंसान अपनी व्यवहारिक रूप में अपनी जो बिहेवियरल जर्नी है, अपनी लाइफ है, अपना रोजमर्रा का जीवन है, उसमें किस तरह से लेकर के आ सकता है, ये काम कौन करता है? एजुकेशन करता है। अब शिक्षा अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका है शिक्षा का और दर्शन का, और इनके बीच में अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्शन है, संबंध है शिक्षा और दर्शन का। उन संबंधों को हम एक एक करके देखते हैं कि वो कौन से संबंध हैं जो शिक्षा और दर्शन एक दूसरे से कनेक्ट कर पाते हैं और शिक्षा और दर्शन कहीं ना कहीं एक दूसरे को क्या कर रहे होते हैं, कॉम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं। तो वो क्या है, वो दर्शन क्या है, वो समझते हैं। तो सबसे पहली चीज है कि दर्शन जीवन के लक्ष्य का निर्धारण और शिक्षा उसे क्रियान्वित करती है, जो हमने अभी ऊपर पढ़ा हुआ है कि दर्शन जो है वो एक पर्सपेक्टिव देता है अपना कि जीवन इस तरह से होना चाहिए। जीवन का मतलब एक क्या देता है, लक्ष्य देता है कि इस तरह से करना चाहिए। अब आप दुनिया के अलग-अलग दर्शन उठा करके देख लोगे, आप अगर, अ, बौद्ध दर्शन उठा करके देख लोगे तो आपको वहां पर लाइफ का कुछ और लक्ष्य दिखाई देगा। आप जैन धर-, दर्शन उठा करके देख लोगे, आप इंडियन जो फिलॉसफी है वो उठा करके देख लोगे, या आप वेस्टर्न फिलॉसफी उठा करके देखोगे, तो हर एक फिलॉसफी का अपना जीवन को लेकर के अपना एक लक्ष्य है और उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए वहां पर उस तरह की एजुकेशन दी जाती है, वहां पर उस तरह की शिक्षा दी जाती है, ताकि जो लक्ष्य दर्शन ने डिसाइड किया है उस लक्ष्य की तरफ हम आगे बढ़ सकें, उस, उस लक्ष्य की तरफ हम अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकें, उस लक्ष्य की तरफ एक एक कदम हम अग्रसर हो सकें। तो दर्शन क्या करता है, जीवन के लिए लक्ष्य निर्धारण करता है और शिक्षा उसे क्या करता है, क्रियान्वित करता है। दूसरा इसका संबंध जो है दर्शन से शिक्षा का, वो ये है कि दर्शन के द्वारा शिक्षा के विभिन्न पक्षों का निर्धारण होता है। अब शिक्षा के जो भी पक्ष हैं, एजुकेशन का जो भी कॉन्सेप्ट है, एजुकेशन मीन्स अगर आप, अ, जो शिक्षा है ना उसके मेन एलिमेंट्स देखोगे तो मेन एलिमेंट्स शिक्षा के तीन ही होते हैं। एक होता है कि शिक्षक जो पढ़ाता है, दूसरा होता है उसका पाठ्यक्रम जो पढ़ता है वो, और तीसरा वो स्टूडेंट। ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट होती है किसी भी एजुकेशन के लिए। तो किस तरह से शिक्षक होना चाहिए, शिक्षक का बिहेवियर कैसा होना चाहिए, ये भी कौन तय करता है, दर्शन। पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए, ये भी दर्शन तय करता है। शिक्षार्थी को किस तरह का बिहेवियर करना चाहिए, किस तरह से लर्निंग करनी चाहिए, वो भी कौन दर्शन, अ, डिसाइड करता है, दर्शन। तो शिक्षा के जी-, जो भी पक्ष है, या शिक्षा में क्या चीज़ बदलनी चाहिए, क्या चीज़ चेंज होनी चाहिए, क्या चीज़ इंप्लीमेंट होना चाहिए, ये सारी चीज़ों का निर्धारण कौन करता है, दर्शन। तो दर्शन जो है वो शिक्षा के सारे पक्षों का निर्धारण करता है। तो अपने आप में एक कनेक्टिविटी आ गई कि दर्शन ही नहीं है अगर, तो शिक्षा के पक्ष निर्धारण नहीं हो पाएंगे अच्छे से। तो दोनों एक दूसरे पर कहीं ना कहीं डिपेंडेंट है। अगला है आपका तीसरा कि शिक्षा के संपूर्ण क्रियाविधियों पर दर्शन का नियंत्रण है। मतलब शिक्षा के जो भी क्रियाविधि हैं, उन सब पर दर्शन का अपने आप में एक नियंत्रण है कि हाँ दर्शन इस पर नियंत्रण कर रहा है, दर्शन का ही कॉन्सेप्ट इस पर लागू हो रहा है, शिक्षा के जो भी नियम हैं, जो भी रूल्स हैं। अगला चीज है आपका दार्शनिक विचारधाराओं के अभाव में शिक्षा अंधकार की ओर चला जाएगा। मतलब कि एजुकेशन जो दिया जा रहा है ना, वो कहीं ना कहीं उसका पर्सपेक्टिव क्या है, दार्शनिक है। और अगर दार्शनिक पर्सपेक्टिव ना मिले तो एजुकेशन अंधकार की तरफ भी लेके जा सकता है। मीन्स समझने की कोशिश करो कि जैसे एजुकेशन मतलब क्या, शिक्षा, लर्निंग। लर्निंग्स आप अपने आसपास की सोसाइटी से लोगे, समाज से लोगे। अगर आपका कोई दार्शनिक पर्सपेक्टिव नहीं है चीज़ों को देखने का, वो कहाँ से लोगे आप? अपनी सोसाइटी से लोगे, समाज से लोगे। और समाज के लोग अगर ऐसे मिल गए जो समाज के लोग आपको आपके पथ से भ्रष्ट कर दे या आपको ऐसी नॉलेज, ऐसा ज्ञान दे जहां आप मे बी गलत चीज़ों की तरफ चले जाओ, तो वही एजुकेशन, वही लर्निंग जो आप सीख करके जीवन में बेटर कर सकते हैं, तो वही लर्निंग सीख करके आप ज़िंदगी में अंधकार की तरफ चले जाओगे। तो दर्शन उसको डिफाइन करता है कि क्या चीज़ बेटर है, क्या चीज़ बुरी है, क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ मौलिक रूप से ठीक है, नैतिक रूप से ठीक है। इसका डिसाइड कौन करता है? दर्शन करता है। समझ रहे हो? अगला चीज़ है आपका शिक्षा दर्शन का गतिशील पहलू है, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है कि गतिशील पहलू है, क्योंकि दर्शन एक कॉन्सेप्ट दे देता है और शिक्षा उस कॉन्सेप्ट को लेकर के चलता है, तो शिक्षा दर्शन को गतिशीलता देता है। अगला है आपका शिक्षा और दर्शन, इन दोनों का जो जन्म हुआ है ना, वो असंतोष से हुआ है। शिक्षा और दर्शन, इन दोनों का जो जन्म हुआ है किससे हुआ है? असंतोष से। कि कुछ चीजें हैं यार जो आ, शायद चीजें ठीक नहीं चल रही हैं या इसमें बेटर किया जा सकता है, यार ये चीज के बारे में जानना है। तो जानने की जो इच्छा रही है ना, इस जानने की इच्छा के बिहाफ पर जो एजुकेशन आया है या फिर आपका दर्शन आया है, क्योंकि दर्शन की आवश्यकता जब पड़ी, आप दर्शन की हिस्ट्री उठा करके देखोगे ना, तो हिस्ट्री दर्शन की आज से चार पांच हजार साल पुरानी ही है। तो जब तक मनुष्यों के लाइफ में, मतलब दर्शन के अलग-अलग पर्सपेक्टिव तो रहे हैं लोगों के लाइफ में, लेकिन उसको सोचने के लिए जब उनके अंदर असंतोष पैदा होता है तभी वो चीज़ें डेवलप होती है। पहले तो इंसान अपनी सर्वाइवल के लिए ही जी रहा था कि किसी तरह से हम सर्वाइव हो जाएं, जो चीज़ें उससे जब जिस टाइम पर दिखी उसने उस टाइम पर अपने अपने पर्सपेक्टिव बना रखे थे। लेकिन जो अगर आगे जाकर के दर्शन के बारे में, जीवन क्या है, मनुष्य क्या है, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, ये सारी चीज़ें, ये कॉन्सेप्ट कब आपके दिमाग में आता है? जब आपका पेट भरा हुआ हो, जब आप एक अच्छे लाइफ स्टाइल में जी रहे हो, या फिर मतलब इतना हो कि आप अपनी ज़िंदगी को सेफ समझ रहे हो, तब ये चीज़ माइंड में आ भी सकती है कि यार परमात्मा क्या है, ज़िंदगी का लक्ष्य क्या है, जीवन में क्या करना चाहिए, ज़िंदगी मतलब क्या, आत्मा में क्या है। मतलब बहुत सारी चीज़ें जो आपके माइंड में ये मिस्टीरियस चीज़ें आती हैं ना, ये तभी आ पाती हैं जब आप अपनी सर्वाइवल के लेवल से ऊपर उठ चुके होते हो। तो जो भी दर्शन है ना, शिक्षा और दर्शन, ये असंतोष से आता है। जब तक आपके अंदर जिस चीज़ का असंतोष था कि पहले तो सर्वाइवल ही चाहिए, तो वो हो गया, फिर आपके दिमाग में आया ये चीज़ें क्या होती हैं, इसके बारे में जानते हैं, प्रकृति क्या है, नेचर क्या है, ये चीज़ें कैसे बनी है, इनके पीछे क्या चीज़ें चल रही हैं, कौन इन्हें बना रहा है, बहुत सारी चीज़ें दिमाग में आई। तो असंतोष जब पैदा हुआ तो वहीं से एजुकेशन और दर्शन, इन दोनों का ही जन्म हुआ कि नई नई चीज़ों को सीखना है, जानना है, जानने की इच्छाएं डेवलप होती गई।
इसके बाद इसके अलग और भी संबंधों में बात करोगे तो वो संबंध ये है कि जो दर्शन है वो कहीं ना कहीं दर्शन शास्त्री जो होते हैं वो एक अच्छे शिक्षा शास्त्री भी होते हैं। ये भी अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है कि जो एक अच्छा दर्शन देता है ना वो अच्छा शिक्षक भी होता है, मतलब शिक्षा शास्त्री भी उसको कह सकते हैं। जैसे कि अगर आप बुद्ध का दर्शन उठा करके देख लोगे तो बुद्ध ने भी एजुकेशन की तरह से ही अपने दर्शन को दिखाया है। जो उनका दर्शन, जो उनकी समझ थी, उसको उन्होंने एजुकेट किया है लोगों को। मॉडर्न टाइम में देखोगे, चाहे महात्मा गांधी को देख लो, रविंद्रनाथ टैगोर हो गए, अरविंद घोष हो गए, चाहे आप कृष्णमूर्ति को ले सकते हो, चाहे आप अरविंद घोष की बात कर रहे हो, चाहे आप स्वामी विवेकानंद की बात कर रहे हो, इन्होंने अपनी एक पर्सपेक्टिव बनाई, इन्होंने अपनी एक फिलॉसफी बनाई और उस फिलॉसफी को एजुकेशन के माध्यम से कनेक्ट कर दिया और ये एजुकेट भी करते रहे, एज ए शिक्षक भी रहे कई टाइम तक। तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं दिखाती है कि किस तरह से एजुकेशन और दर्शन एक दूसरे से कनेक्टेड है, किस तरह से कनेक्शन उनमें है। और एजुकेशन का ना जो भी पर्सपेक्टिव आप देखोगे, अलग-अलग पर्सपेक्टिव जो भी आ रहा है, वो पर्सपेक्टिव जो भी लेके आ रहा है ना, वो कहीं ना कहीं एक दर्शन से ही आ रहा है कि एजुकेशन में किन चीज़ों की ज़रूरत है, क्या चीज़ होनी चाहिए, किस तरह से। आज अगर आप नए-नए पर्सपेक्टिव देखोगे तो आज एजुकेशन के पर्सपेक्टिव को अगर आज उठा करके देखोगे, आज के टाइम पर क्या है कि हमें जॉब लेनी है, बिजनेस करना है, जो भी करना है वो सीख करके अपने व्यवसायिक जीवन में आ जाना है। तो इस बेस पर क्या हुआ कि जो एजुकेशन का पहले दार्शनिक पर्सपेक्टिव था, जो जीवन के हाईएस्ट गोल को प्राप्त करना है, जिंदगी में अच्छा एक समाज डेवलप करना है, अच्छा इंसान बनना है, तो नैतिकताओं का पतन होता जा रहा है क्योंकि दर्शन थोड़ा सा चेंज हो गया आज के टाइम पे, उस दर्शन को उतनी महत्व एजुकेशन में नहीं मिल रही है। तो एक सामाजिक जो ढांचा होना चाहिए वो उस तरह से नहीं डेवलप हो पा रहा है। तो दैट्स द थिंग कि यार शिक्षा और दर्शन के बीच में ये सारे संबंध थे। तो आई होप वीडियो तुम्हें पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए। अब अगली वीडियो में हम बात करने वाले हैं इससे रिलेटेड कुछ और टॉपिक्स जो कि इनमें डिफरेंसेस भी बताता है और इसके जो अपने तत्व हैं, जैसे अगर आप दर्शन को पढ़ोगे ना तो इसके तीन महत्वपूर्ण तत्व आते हैं जिसके बारे में जब आप दर्शन फिलॉसफी कभी भी पढ़ोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि उसके जो मेन टॉपिक्स हैं तीन होते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे अगली वीडियो में डे नंबर फाइव में। आई नो थोड़ा सा बड़ा हो रहा है बट चैप्टर बड़ा है, चीज़ें हैं तो समझना चाहिए। तो ये था डे नंबर फोर। डे नंबर फाइव में मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। Bye bye.